फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमें प्रॉफिट बताते हैं, बट क्या ये प्रॉफिट के लेवल बताते हैं? The answer is no. Profit के लेवल्स हैं जैसे ग्रॉस प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और फाइनली प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो कौन सी ऐसी स्टेटमेंट है जो हमें प्रॉफिट के लेवल्स बताती है? वो स्टेटमेंट है income statement. बट यहाँ क्वेश्चन ये उठता है कि प्रॉफिट के लेवल्स की हमें रिक्वायरमेंट क्यों है? अलग अलग लेवल्स को देखकर मैनेजमेंट इसमें क्या डिसीजंस लेती है? ये सभी पॉइंट्स हम इस वीडियो में समझेंगे। मैं हूं विकास मैनी, ONS study circle में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो का टॉपिक है what is income statement in Hindi. सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्म समझेंगे जिसे income statement में यूज़ किया जाता है। उसके बाद हम income statement के फॉर्मेट को और उस फॉर्मेट के मीनिंग को समझेंगे। उसके बाद अलग अलग प्रॉफिट लेवल्स को देखेंगे और ये भी समझेंगे कि इनका यूज़ कैसे किया जाए। अब देखिए, कॉस्ट जो है तीन तरह की होती है, वेरिएबल, सेमी वेरिएबल और फिक्स। वेरिएबल वो होती है जो प्रोडक्ट के ज़्यादा बनने से कॉस्ट भी बढ़ती है। सेमी वेरिएबल कुछ टाइम तक फिक्स होती है या वेरिएबल होती है और बाद में ये फिक्स या वेरिएबल होती है। इसका मतलब कुछ टाइम तक ये वेरिएबल होगी पर बाद में फिक्स हो जाएगी, या फिर स्टार्टिंग में फिक्स होगी बाद में वेरिएबल हो जाएगी। और फिक्स होती है जिसका प्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है, वो एक फिक्स अमाउंट आपसे चार्ज किया जाता है। तो इसके एग्जाम्पल लेते हैं। वेरिएबल का फर्स्ट एग्जाम्पल है रॉ मटेरियल। जितना ज़्यादा आप प्रोडक्ट बनाएंगे उतना ही ज़्यादा रॉ मटेरियल लगेगा, तो पर यूनिट पर ये सेम होगी, बट ओवरऑल अगर हम देखें तो ये प्रोडक्शन के ज़्यादा होने से ये ज़्यादा होगी, प्रोडक्शन के कम होने से कम होगी। ऐसे ही प्रोडक्ट को पैक करने में पैकिंग जो यूज़ होगी या फिर प्रोडक्ट को बनाने में जो लेबर यूज़ होगी वो भी पूरी तरह वेरिएबल होगी। बट सेमी वेरिएबल का हम एग्जाम्पल ले सकते हैं टेलीफोन बिल। फॉर एग्जाम्पल, एक अमाउंट फिक्स कर रखा है कि मिनिमम आपसे फोर हंड्रेड रुपीज़ चार्ज किए जाएंगे और टू हंड्रेड यूनिट्स के बाद जितना भी बिल आएगा तो पर यूनिट आपसे वन रुपीज़ एडिशनल चार्ज किया जाएगा। तो यहाँ टू हंड्रेड यूनिट्स तक फिक्स है कि आप टू हंड्रेड यूनिट कंज्यूम करें या ना करें, एक फिक्स अमाउंट आपसे चार्ज किया जाएगा। बट उसके बाद पर यूनिट पर यह वेरिएबल भी है, तो ये ना तो पूरी तरह वेरिएबल है ना तो पूरी तरह फिक्स है, इसलिए इसे सेमी वेरिएबल कहा जाएगा। और थर्ड है फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट मतलब फैक्ट्री रेंट। फॉर एग्जाम्पल, जो फैक्ट्री जिसमें आप प्रोडक्शन कर रहे हैं उसका रेंट है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। आप उसमें प्रोडक्शन कितनी करते हैं उससे आपका फैक्ट्री रेंट चेंज नहीं होगा, तो ये पूरी तरह फिक्स है। अनदर इंपॉर्टेंट टर्म है ओवरहेड।
ओवरहेड देखिए दो तरह से यहाँ हम देख सकते हैं। पहला ओवरहेड होता है जो प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है, इसलिए इसे हम कहेंगे प्रोडक्शन ओवरहेड्स। बाकी जो अदर ओवरहेड्स हैं वो बिजनेस के ऑपरेशन से रिलेटेड होते हैं। दैट मीन्स बिजनेस को चलाने के लिए जो ऑपरेशंस यूज होते हैं उसमें ओवरहेड्स जो आते हैं उसे हम अदर ओवरहेड्स की कैटेगरी में देखते हैं। अब इसके एग्जांपल्स देखते हैं। प्रोडक्शन ओवरहेड्स जैसे लेबर को सुपरवाइज करने के लिए सुपरवाइजर, फैक्ट्री का रेंट है, मशीन का कोई डेप्रिसिएशन है, तो ये सभी आपके प्रोडक्शन ओवरहेड्स में आएंगे। बट मशीन वो मशीन आएगी जो प्रोडक्शन में यूज हो रही है। अदर ओवरहेड्स जैसे जो आपका अकाउंट डिपार्टमेंट है, एडमिन डिपार्टमेंट है, एचआर डिपार्टमेंट है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में आएंगे। प्रोडक्ट को बेचने के लिए या फिर उसकी ट्रांसपोर्टेशन में जो खर्चा आएगा वो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स में जाएगा। अब देखिए हर प्रोडक्ट की एक लाइफ साइकिल होती है, उसकी लाइफ साइकिल को इम्प्रूव करने के लिए या प्रोडक्ट को बेटर करने के लिए जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट होती है वो आपकी यहाँ रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट में आएगी। बट ये एडमिनिस्ट्रेटिव, सेलिंग और रिसर्च एंड डेवलपमेंट तीनों ही डायरेक्ट प्रोडक्शन से लिंक नहीं है, इसलिए इसे हम ओवरहेड्स की कैटेगरी में डालते हैं। बट ये अदर ओवरहेड्स में आएंगे क्योंकि ये प्रोडक्शन से लिंक नहीं है। अब अनदर टर्म है इसमें नॉन ऑपरेटिंग इनकम। मान लीजिए आपका क्लोथिंग का बिजनेस है बट आपके पास प्रॉफिट अच्छा है, आपने थोड़ा सा अमाउंट कहीं इन्वेस्ट कर दिया। फॉर एग्जांपल कॉफ़ी शॉप में आपने कुछ अमाउंट इन्वेस्ट कर दिया। बट यहाँ एक क्वेश्चन उठता है कि क्या आप कॉफ़ी शॉप को ऑपरेट कर रहे हैं, क्या आप कॉफ़ी शॉप को चला रहे हैं? नहीं, आपने कॉफ़ी शॉप के बिजनेस में कुछ पैसे लगाए हैं बट आप उसको चला नहीं रहे। बट अब क्वेश्चन उठता है कि क्या आप क्लोथिंग के बिजनेस को चला रहे हैं? यस, क्योंकि क्लोथिंग का ही आपका बिजनेस है। तो यहाँ जो लेवल देखा जाएगा प्रॉफिट का वो दो तरीके से देखा जाएगा। पहला ये देखा जाएगा कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कितना प्रॉफिट हुआ आपको, और उसके बाद देखा जाएगा नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कितना प्रॉफिट हुआ। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि अगर मेरा मेन इनकम जो है वो नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आ रही है तो एज ए इन्वेस्टर मैं आपके बिजनेस में पैसा क्यों लगाऊं जबकि सारा पैसा मेन इनकम जो है वो मुझे कॉफ़ी शॉप से मिल रही है। तो इसलिए ये देखा जाता है कि नॉन ऑपरेटिंग या फिर ऑपरेटिंग इनकम में कितना प्रॉफिट है। अब देखिए ये फॉर्मेट है income statement का। सबसे पहले बिजनेस की सेल्स, उसके बाद वेरिएबल कॉस्ट जिसको हमने कवर किया था, raw material, labour, packing, minus करेंगे आपका कंट्रीब्यूशन आएगा। प्रोडक्शन के सारे ओवरहेड हटाएंगे, ग्रॉस प्रॉफिट, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस मतलब वो एक्सपेंसेस जैसे आपका क्लोथिंग का बिजनेस है तो क्लोथिंग के बिजनेस में जितने भी खर्चे हुए हैं, चाहे वो एडमिन के हो, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन हो, ट्रांसपोर्ट हो, वो सभी खर्चे जो आपके क्लोथिंग से रिलेटेड हैं वो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस इनकम में आएंगे। फाइनली आपका आएगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब जो खर्चे आपके ऑपरेटिंग एक्टिविटी से रिलेटेड नहीं है जैसे हमने कॉफ़ी शॉप में इन्वेस्ट किया था, उससे रिलेटेड जो भी खर्चे या इनकम है वो हम लेस करेंगे, उसके बाद जो प्रॉफिट आएगा वो आएगा profit before interest and taxes. उसके बाद इंटरेस्ट माइनस करेंगे, फिर आपका आएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस, फिर टैक्स भी माइनस करेंगे, फिर आएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। बट अब यहाँ क्वेश्चन उठता है कि हमें इस सब की जरूरत क्या है, तो इसके लिए हम प्रॉफिट के एक एक लेवल को डिटेल में समझते हैं। देखिए, पहला लेवल है कंट्रीब्यूशन। अब आप मुझे बताइए, ओवरहेड्स जैसे फैक्ट्री रेंट, वो आपका फिक्स है कि पचास हज़ार रुपये आपको देने ही देने हैं। तो अगर मैं कोई नया प्रोडक्ट बनाऊं या ना बनाऊं उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, पचास हज़ार रुपये फिक्स है जो आपको देने ही देने हैं। तो अगर किसी प्रोडक्ट के डिसीजन से रिलेटेड आपको कुछ प्रोसेस करना है कि ये प्रोडक्ट हम बनाएं या ना बनाएं, तो उसका प्रॉफिट लेवल हमेशा कंट्रीब्यूशन लेवल पर देखा जाएगा। क्योंकि अगर मैं वो प्रोडक्ट बंद भी कर दूं तो भी मेरे प्रोडक्शन के ओवरहेड्स या फिर जो अदर ऑपरेटिंग ओवरहेड्स हैं वो तो मेरे लगेंगे। और कंट्रीब्यूशन को परसेंटेज में देखा जाता है, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय सेल्स, जिसको हम PV ratio, profit volume ratio भी कहते हैं। तो इसलिए प्रोडक्ट से रिलेटेड जब भी कोई डिसीजन लेना है तो उसके लिए कंट्रीब्यूशन के लेवल को देखा जाता है। अगला प्रॉफिट लेवल है हमारा ग्रॉस प्रॉफिट। इसमें क्या देखा जाता है? इसमें देखा जाता है कि फैक्ट्री लेवल पर फैक्ट्री के सारे खर्चे, चाहे वो वेरिएबल हो या ओवरहेड्स, उसको हटाने के बाद मैं कितना प्रॉफिट अर्न कर पा रहा हूँ। इसे मेनली परसेंटेज में देखा जाता है, जैसे gross profit divided by sales, तो कितना परसेंट मैं प्रोडक्ट वाइज या फिर कंपनी वाइज प्रॉफिट अर्न कर पा रहा हूँ। तो इससे आप देखेंगे कि जो प्लांट है जहां आपकी प्रोडक्शन हो रही है वो कितना एफिशिएंट है। अगर प्लांट के खर्चे बहुत ज़्यादा होंगे तो आपका ग्रॉस प्रॉफिट कम आएगा, तो इसलिए ग्रॉस प्रॉफिट भी देखा जाता है कि प्लांट की परफॉर्मेंस कैसी है। अगला प्रॉफिट लेवल है ऑपरेटिंग प्रॉफिट, जिसको हम कंपेयर करेंगे प्रॉफिट से। अब देखिए, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है वो हमारा मेन प्रॉफिट है, जो बिजनेस हम कर रहे हैं उससे हमें कितनी भी इनकम हुई। बट नॉन ऑपरेटिंग प्रॉफिट को जब हम एडजस्ट करेंगे तो उसके बाद आता है profit before interest and taxes. तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट को हम कंपेयर करेंगे profit before interest and taxes से, जिससे हम देखेंगे फॉर एग्जांपल कि अगर मेरा ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिखा रहा है हंड्रेड, बट अगर मैं नॉन ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स को एडजस्ट करता हूं तो उसके बाद two hundred, that means fifty percent मेरा नॉन ऑपरेटिव इनकम है। तो ये एक हेल्दी साइन नहीं है। तो मेजर जो मेरा प्रॉफिट सोर्स है वो मेरा अपनी बिजनेस की ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आना चाहिए और इस लेवल पे इसी को देखा जाता है। अगला प्रॉफिट का लेवल है profit before interest and tax.
अब देखिए profit before interest and tax आपने लिया, उसमें से आप टैक्स रेट माइनस कर दें, एज्यूम करें कि कोई इंटरेस्ट आपने देना ही नहीं, तो उससे आपको पता लगेगा कि पॉसिबल प्रॉफिट, दैट मीन्स अगर मैं यहां दिखा रहा हूं इंटरेस्ट रिड्यूस करने के बाद प्रॉफिट और उसमें से टैक्स रिड्यूस कर रहा हूं, तो यहां मेरा लेवल आ रहा है हंड्रेड, बट अगर मैं इंटरेस्ट नहीं देता तो simply profit before interest and taxes में से टैक्स रेट माइनस कर देता तो मेरा कितना प्रॉफिट आता। तो बिजनेस तो मुझे कमा के दे रहा है 120, बट 20 मेरे इंटरेस्ट की वजह से गए हैं। तो इस लेवल पर इस पॉइंट को देखा जाता है। अब अगला लेवल है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। इसमें क्या देखा जाता है? इसमें देखिए सबसे पहले जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, दैट मीन्स ये ओनर का पैसा है, इसमें आपने इंटरेस्ट भी दे दिया, गवर्नमेंट को टैक्स भी पे कर दिया। तो इसमें से जो प्रेफरेंस शेयर है वो अपना डिविडेंड लेते हैं, क्योंकि हमने देखा है कि प्रेफरेंस शेयर को प्रेफरेंस मिलती है जब भी डिविडेंड की बात आती है। तो प्रेफरेंस शेयर को डिविडेंड मिलने के बाद जो प्रॉफिट बचता है वो इक्विटी शेयर होल्डर्स का होता है, उसमें से कुछ रिजर्व रखा जाता है और बाकी जो प्रॉफिट होता है वो as a dividend equity owners जो है आपस में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो यहां से हम अर्निंग पर शेयर निकाल सकते हैं, profit for equity share holder divided by number of equity share holder. तो इससे आप अर्निंग पोटेंशियल निकाल सकते हैं कि एक शेयर पर आप कितना कमा पा रहे हैं अपने बिजनेस में। अब हम समझते हैं कि income statement को एनालाइज कैसे किया जाता है। सबसे पहले इसका जो मेन यूज होता है वो कंपैरिजन के पर्पज से होता है। अब देखिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपके पास बहुत सारी कंपनीज हैं या फिर अलग-अलग स्टेट में आपकी कंपनीज हैं, तो इसको आप कैसे एनालाइज करेंगे? सबसे पहले अगर मैं प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल एक प्रोडक्ट मैं दिल्ली में बना रहा हूँ, वही प्रोडक्ट मैं राजस्थान में या गुजरात में या किसी और स्टेट में बना रहा हूँ, तो मैं कंपेयर करूँगा कि अगर मैं प्रॉफिट देख रहा हूँ सेम नेचर ऑफ प्रोडक्शन, यहाँ मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा है और दूसरी स्टेट में मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा है। ऐसा इसलिए देखा जाता है कि पैसे तो मेरे पास लिमिटेड है और मुझे प्रॉफिट मैक्सिमम कमाना है, तो मैं ये देखूंगा कि किस स्टेट में मुझे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो रहा है, तो वहाँ मैं अपना मेन फोकस करूँगा। सेकेंड यूज इसका क्या जाता है कंपिटिटर एनालिसिस। आपका जो कंपिटिटर है उसके प्रॉफिट के क्या लेवल्स हैं और आपके क्या लेवल्स हैं। क्या आपका कंपिटिटर जो है उसका प्रोडक्शन ओवरहेड बहुत कम है, आपकी बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। तो किस खर्चे को कंट्रोल करने की ज़रूरत है वो आप देख सकते हैं कंपिटिटर की स्टेटमेंट को एनालाइज करके अपनी स्टेटमेंट के साथ। और इसमें अनदर पॉइंट आता है इंटरनल कंट्रोल। दैट मीन्स अब मुझे पता है फॉर एग्जांपल मेरा ग्रॉस प्रॉफिट हर महीने थर्टी परसेंट चलता है, यहाँ आज मैं देख रहा हूँ तो इमीडिएटली ट्वेंटी परसेंट हो गया। तो ऐसा इसलिए हो सकता है कि या तो कोई ना कोई गलती हुई है या फिर प्रोडक्शन ओवरहेड्स एकदम से जंप कर गए। तो ऐसे मैं कंट्रोल कर सकता हूँ कि प्रीवियस मंथ में जो ट्रेंड चल रहा है उस ट्रेंड में चेंज तो नहीं आ रहा। प्रॉफिट के लेवल्स को परसेंटेज टू नेट सेल्स से देखकर मैं ट्रेंड वाइज एनालिसिस कर सकता हूँ। तो अगर कोई अनएक्सपेक्टेड चेंज है तो उसे मैं कंट्रोल कर सकता हूँ और फ्यूचर में रेक्टिफाई करके मोर प्रॉफिट की ओर आगे जा सकता हूँ। अब इसको अनदर यूज में लाते हैं जब आप अदर प्रोडक्ट्स या सर्विस को देखते हैं। जैसा हमें पता है कि हमारे पास पैसे तो लिमिटेड है, तो अपना पैसा मैं शू इंडस्ट्री में लगाऊं या फिर क्लोथिंग इंडस्ट्री में, दोनों की income statement देख के मैं ये एनालाइज कर पाऊंगा कि मैक्सिमम रिटर्न मुझे कहां पर मिलेंगे। तो इसके लिए आप प्रोडक्ट वाइज सर्विस वाइज भी देख सकते हैं। जब आप डिसाइड करने जाएं कि आपको कौन सा प्रोडक्ट या कौन सी सर्विस बनानी है या फिर कहाँ आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ होता है फ्यूचर के लिए। जब आप फ्यूचर को देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी income statement आपको एक तरह का पाथ देता है जिसको फॉलो करके स्टेप बाय स्टेप चल के आप फ्यूचर को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये आपको पास्ट ट्रेंड के रिकॉर्ड देता है। कोई भी प्रॉफिट का लेवल, चाहे वो आपका कंट्रीब्यूशन हो, ग्रॉस प्रॉफिट हो, वो किस तरह से चल रहा है पिछले कुछ महीनों में, पिछले कुछ सालों में, तो उसके बिहाफ पर आप आने वाले महीनों या साल को कंपेयर कर सकते हैं, एक अंदाज़ा लगा सकते हैं जो काफ़ी हद तक एक्यूरेट होगा। ये बजट बनाने में भी हेल्प करता है और इसके थ्रू आप बेटर कंट्रोल कर सकते हैं क्योंकि आपके पास हर महीने के प्रॉफिट के लेवल की परसेंटेज है। अगर कहीं अप या डाउन होता है तो आप उसे बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं और जिस प्रॉफिट के लेवल में डिफरेंस आया उसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल हेड है आप उसको अप्रोच कर सकते हैं और फ्यूचर के लिए बेटर कंट्रोल को इंश्योर कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें होता है कि इसको चेक कैसे करें। चेक इसको किया जाता है रेशोज के थ्रू और इसके लिए income statement को अलग-अलग लेवल पे एनालाइज भी किया जाता है व्हाट इज स्टेटमेंट के साथ। जैसे अगर मैं सेल्स बढ़ा दूं तो प्रॉफिट कितना बढ़ेगा, या अगर मैं प्राइस बढ़ा दूं तो मेरी सेल्स कितनी बढ़ेगी या कम होगी। तो इसके लिए एनालाइज किया जाता है लिवरेज एनालिसिस के थ्रू। ये हम देखेंगे सेकंड पार्ट में। So that was it for the video. और ONS Study Circle की कम्युनिटी से जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thanks for watching.